खर ये नियू सुनने की अब तो आदत ही पड़ गई है कि एक्जाम पॉस्पॉंड हो गए है आपको भी नोटिफिकेशन पता चला होगा कि MTS एक्जामनेशन अब पॉस्पॉंड हो चुका है और जो कि एक जुलाई से होने वाला था मैं आपको दिखाऊंगा कि क्या लिखा गया है और क्या वज़ा है इसको पॉस्पॉंड करने की वे सभी चीजे में आपको बताने वाला हूँ सीजी और सीटेस नो एक्जाम के बारे में डिसकस करेंगी कि क्या कुछ एक्जाम कब से कब तक हो सकता है जीन भी करज़िट का MTS का एक्जामनेशन था उनके लिए ज़रूरी सुचना है बिल्कुल आपको इसे ध्यान से सुनना चाहिए और जानना चाहिए कि आपका यहां पर आप देख सकते हैं और यहां पर स्टाफ स्लेक्शन कमिशन की तरफ से जारी की गई क्योंकि कंडिडिट परिशान हो गया है अभी तक कोई भी एक्जाम सही से हुआ नहीं है चाहिए वो जो रिजल्ट है वो भी ठीक से आ रहे हैं 2018 अब जाके आया टाइपिंग का सो देखो कितना ज्यादा डिले कर रहे हैं जब कोविड नहीं था तब भी डिले होता था अब कोविड के बहाने ही हो चुके हैं और कुछ भी नहीं कि अगला एक्जाम होगा वो कब तक होगा इसके पहले जो चीजियल का हो चुका है उनका भी अभी तब कोई डेट यहां पर नहीं दिया गया है तो आप देख सकते हैं यहां पर लिखा है मल्टी टास्किंग नॉन टेखनिकल एक्जामनेशन पेपर 2020 2020 का एक्जाम था इसे आप लोगों ने फिल किया दा फॉर्म एक चुलाई से यह होने वाला था बट एक चुलाई से 20 जुलाई के बीच में होने वाला था अब इससे पॉस्पॉंड कर दिया गया है फर्दर कब बताया ने गया है कि क्यों किया गया है बट only reason is here that is COVID-19 है ना तो COVID की वैसे खासकर परसानिया तो है अब भी केसे काफी कम हो गई है बट situation काफी ज़्यादा खराब हो कि रखी हुई है क्योंकि ऐसा माना जा रहा है कि third wave इंडिया में जल्दी ही आने वाला है तो उसको precaution अगर यह situation कुछ precautions को major करके exam conduct करा सकते थे ऐसा कि यह कर सकते थे बट इनका intention नहीं है कि exam को कराया जाए क्योंकि अक्टूबर में अगर आता भी है third wave या फिर सा दंबर में तो कम से कम एक दो महिने तो रहे गाई दो या ती महिने तक रहे गाई that means कि December आ जाएगा और finally यह exam इस साल भी नहीं हो पाएगा तो खुल मिलागर के बच्चों के हाँच में निरासा ही सिर्फ है और कुछ भी नहीं लगने वाला है तो यहां पर लिखाए कि face date of the postponed examination will be announced on the commission due course and candidates are requested to visit the website visit करते रहे यह website पे आपको पता चलता रहेगा further वैसे आप लोगों यह पता होना अच्छी कि जो भी examination चाहे जब भी हो अगर आपने form भरा है तो exam तो conduct हो गाई होगा मैं भी इस साल ना हो तो अगले साल तो होगा यह लेकिन सबर का बाहन तूट जाता है जब exam नहीं होता है अगर कुछ result भी सही स्याद है तो भी motivation मिलता है यहां पर बात करते हैं बात करते हैं बात करते हैं तो में भी बताया जा रहा है कि जुलाई फर्स्ट वीक तक आ जाएगा तो होपसो अगर आपका result आता तो बेस्ट आप लग बाकि जिनका बात करते हैं कि जिनका अभी होने वाला है उनके लिए मैंने कुछ खास वीडियो यहां पर लेकर आई हैं दोस्तों यहां पर मैं लेकर रहें अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और यह वीडियो को जाकर आप जरूर देगे हो जो भी एक्जाम आप दे रहा हुँ चायों से लो सीचियल हो या फिर एससी के अलग एक्जामनेशन होते हो जो भी या फिर रेलवे के उन सबी जगह पे अपने जो हिरूज हैं हमारे इंडिया को इंडियों कराने में उन सबके जीवनी से रिलेटेट उनका बर्थ कप थ देखे और उनकी जो जो उन्होंने स्लोगन्स दिये हैं जैसे शुबाश्चादर बोज में जहन जाय भारत कर नारा दिया है भगत सिंग्न दिया इंकलाब जिंदवाद तो ऐसे में यह सारे जो इनसे रिलेटेटर जो चीज़ें होती हैं वह काफी ज्यादा एक्जामनें इनके बारे मैंने काफी अच्छे डिटेल्स में यहां आपको बीडियो में बताया हुआ है तो आप इन वीडियो पर जाईए इन्हें देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दिए ताकि जो भी मैं फर्दर वीडियो लेकर आओ तो आपको नोटिफिकेस में मिलता रहे है नमस्कार मैं शुशंकरतवारी हूँ और आप मुझे टेलिग्राम पर मुझे जॉइन कर सकते हैं टेलिग्राम पर यह मेरा आइडिया है इस पर जागर कर लो वहां पर जो भी मेरी वीडियो होती है उसकी लिंक मैं प्रवाइट करा देता हूं और साथ में जो भी पीडियो लेकर आई है कल पुना चौला को पर आप उस वीडियो को भी आप जाकर देखिए इस तरीके से नौलेज आप अपना बढ़ाते रहों पर दे एक्जाम नहीं हो रहा है आपकी तैयारी अगर अच्छी होगी तो जिस दिन मौका मिलेगा वजिन आप छक्का मारोगे तो बिल्कुल आप बने रहो डटे रहो और अपनी तैयारी में लगे रहो तब तक आपके लिए आपका दिन सब्सक्राइब जाहिंद जाभारत